हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है, आज हम html के अंदर टेबल्स में सीखने वाले हैं Semantics in tables. Semantics क्या होते हैं टेबल्स के अंदर, इनको हम सीखने वाले हैं। इसका मतलब ये होता है, यानी table के अंदर हम क्या करते हैं, हेडर, फुटर, बॉडी, इस तरीके से अपने डेटा को क्या करते हैं, ऑर्गेनाइज भी रख सकते हैं। तो इसके लिए हम तीन टैग का यूज करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, Semantics in tables, यानी कि अपने अपने डेटा को हम किस प्रकार से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, किसके फॉर्मेट में, हेडर में, बॉडी के अंदर, फुटर में, किस प्रकार से हम उसको रख सकते हैं ऑर्गेनाइज करके। यही हमारे क्या होते हैं, Semantics in tables, ये होता है हमारा। इसके लिए हम तीन टैग का यूज करते हैं, जिसमें से फर्स्ट होता है हमारा th हेड, यानी कि यहाँ पर टी हेड होता है, जिसको हम बोलते हैं tbody होता है, tfoot होता है। इसका क्या मतलब होता है, टी हेड का मतलब होता है table हेडर, उसके बाद tbody का मतलब होता है table बॉडी, tfoot का मतलब होता है table फुटर, यानी टी का मतलब table होता है, उसके बाद हेड से हेडर हो जाएगा, बॉडी का बॉडी होता है, फुट का क्या होता है, फुटर होता है। अगर हम अपने यहाँ पर table के अंदर बात करें कि table हेडर क्या होता है, table की बॉडी क्या होती है और table का फुटर क्या होता है, तो इसको हम देखते हैं। लेकिन यहाँ पर जो table फुटर होता है ये बहुत कम यूज होता है। इसका यूज हम किस लिए करते हैं, जब भी हम एवरेज निकालते हैं टोटल, यानी कि जो हमारा डेटा होता है उस पूरे डेटा का अगर हम क्या करते हैं, समराइज करके उसका हम एवरेज निकालते हैं, सम निकालते हैं या टोटल सम निकालते हैं, इस तरह की चीजें अगर हम करते हैं तो वहां पर हमें table फुटर की आवश्यकता पड़ती है। अदरवाइज ज्यादातर जो यूज होने वाले टैग है वो हमारा क्या है, टी हेड है और tbody है, यानी कि table हेडर यूज होता है और table बॉडी यूज होता है। अगर इसमें हम बात करें तो फूड मेनू किसके अंदर आता है, ये तो कैप्शन टैग के अंदर ही आता है, ये हमारा कैप्शन होता है, यानी कि table का टाइटल होता है। उसके बाद यहाँ पर जो हाईलाइटेड पार्ट होता है ये किसके अंदर आ जाता है, हमारा table हेडर के अंदर आता है। ये क्या हो जाता है, हमारा table हेडर हो जाता है, जिसके लिए हम किसको यूज करते हैं, thead टैग का यूज करते हैं। इस टैग को अब हम किसके अंदर रखने वाले हैं, thead टैग के अंदर रखने वाले हैं। उसके बाद यहाँ से जो भी आपको नॉर्मल टेक्स्ट दिख रहा है, जैसे यहाँ पर पास्ता हो गया, चिकन हो गया, सलाद हो गया, इन सभी चीजों को, ये सारा क्या होता है, table की बॉडी होती है। इतना चीज जहां तक सलाद तक है, ये सारी चीजें क्या होती हैं, table की बॉडी होती है। तो इसको हम लिखते हैं table बॉडी। ये सारी इस टैग के अंदर यानी tbody टैग के अंदर रखी जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर टोटल सम, वैसे ये बहुत रेयर केस में यूज किया जाता है, यानी जब पूरे डेटा को समराइज किया जाता है, जैसे मैंने यहाँ पर टोटल सम निकाला हुआ है पास्ता का, चिकन का, सलाद का, टोटल सम जो आया है उसको हम क्या बोलते हैं, table का फुटर बोलते हैं। तो यहाँ पर ये क्या होगा, table का ये फुटर होगा। जैसे अगर यहाँ पर देखें T head to wrap table header, यानी कि टी हेड जो होता है किसको रैप करके रखता है, table हेडर को।
उसके बाद tbody किसको रैप करके रखता है यहाँ पर? Table बॉडी को। और जो tfoot होता है टू रैप table फुटर, ये क्या करता है? Table के फुटर वाले पार्ट को क्या करता है? रैप करके रखता है। तो इस प्रकार से हम इसका यूज करते हैं। ये सेम यहाँ पर, इससे पहले मैंने इस table को क्रिएट किया था, उसी table के अंदर इन सभी चीजों को हम ऐड करने वाले हैं। Table बॉडी को ऐड करने वाले हैं, table के हेडर को ऐड करने वाले हैं और उसमें एक नई चीज भी हम ऐड कर देंगे table फुटर को, ताकि आपको समझ में आए। वैसे तो ये हमारा table फुटर बहुत ज्यादा यूज नहीं होता है, लेकिन इसको भी हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। तो उसके अंदर हमारा जो यहाँ पर table क्रिएट हुआ है, इसके अंदर आपको डिस्प्ले में इसका कोई भी रिजल्ट जो होगा वो चेंज नहीं आएगा, सेम रिजल्ट आएगा जैसे हमारा पहले वाला रिजल्ट था। लेकिन यहाँ पर एक चीज हम और ऐड कर देंगे तो ये चीज ऐड हो जाएगी, लेकिन और कुछ भी चेंज नहीं होगा। अगर आपको लगता है कि मैंने table हेडर टैग को यूज कर लिया है तो उसमें कुछ चेंजअप हो जाएगा, table बॉडी टैग का यूज किया है तो कुछ चेंजअप हो जाएगा, बस इससे क्या होगा, ये पार्ट में क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, जिससे हमें ये पता चलेगा जब हम इसके कोड को देखेंगे, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करके जब हम इसके कोड को देख रहे होंगे तो वहां पर हमें पता चलेगा कि हाँ ये table हेडर होगा यानी कि table का, और ये table की बॉडी होगी और ये table का फुटर होगा। तो इसको हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं, ऐड करने वाले हैं। तो ऐड करने के लिए हमें क्या करना है, सिंपल सा उसी कोड के अंदर हम इसको ऐड करने वाले हैं, फिर से नहीं बनाएंगे हम इसको। Table कैप्शन यहाँ पर सारी चीजें दी गई हैं, तो table फुटर हेडर के अंदर सबसे पहले हम ऐड करते हैं। यहाँ पर जो हमारा रो नंबर वन है उसके अंदर मैंने आइटम और प्राइस, ये दोनों किसके अंदर आती है, table हेडर के अंदर आती हैं। तो table हेडर को मैंने यूज किया है, तो यहाँ से हम क्या यूज कर लेंगे, टैग को यूज करने वाले हैं THEAD, यानी कि table हेडर टैग को यूज करेंगे। और इन सभी चीजों को यहाँ से मैं इसका क्लोजिंग वाला पार्ट यहाँ से हटाती हूँ, कंट्रोल एक्स करके। इतना पार्ट क्या होगा, हमारे हेडर का पार्ट होगा। तो इसके जस्ट बाद हम क्या कर देंगे, इसको क्लोज कर देंगे। तो यहाँ से ये क्या हो गया, table हेडर में क्या हो गया, डिवाइड हो गया, ये हेडर का पार्ट हो जाएगा। अब इसको सेव करते हैं। अगर मैंने यहाँ पर रिफ्रेश किया तो सेम ऐसे ही है, ऐसे ही रहेगा। जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया कुछ भी चेंज नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही मैंने इस पर राइट क्लिक किया, इंस्पेक्ट किया, वैसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्या शो होगा। अगर इस पर मैंने क्लिक किया यहाँ से, उसके बाद यहाँ पर ये वाला जो पार्ट पूरा लिखा गया है, यहाँ पर अगर हेडर वाले पार्ट को हम देखें, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से अगर आप देखें तो table हेड यहाँ पर क्या हो रहा है, table का जो हेडर है वो शो होगा। Table बॉडी यहाँ पर दे रहा है। उसके बाद इस पर हम क्लिक करते हैं table हेड, यहाँ पर देख सकते हैं आप table हेडर के अंदर हमारा क्या आ रहा है, आइटम आ रहा है, प्राइस आ रहा है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको कोड में क्या दिखाई दे रहा है कि ये table के हेडर का पार्ट है। यहाँ से THEAD यहाँ पर table हेडर मैंने दिया था, तो आइटम और प्राइस जो है ये दोनों जो दिखे, दिख रहे हैं यहाँ पर, ये किस पार्ट में आए हुए हैं? रो में तो है ही है, लेकिन ये table का क्या है? हेडर वाला पार्ट है। इसी प्रकार से और भी हम ऐड करते हैं। हेडर को हमने ऐड कर दिया। अब बॉडी के अंदर कौन कौन सी चीजें आएंगी, पूरा जो हमारा क्या है, जितने भी आइटम है वो सारे बॉडी के अंदर आते हैं, बॉडी टैग के अंदर। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ से सेकेंड रो जहां से स्टार्ट हुई है और फोर्थ रो तक हमारा क्या है, table की बॉडी है। तो इसके लिए हम इस पूरे को क्या करने वाले हैं, table की बॉडी के अंदर रख देने वाले हैं, यानी कि tbody tag का हम यूज कर लेंगे। और यहाँ से मैंने इसको, इसके क्लोजिंग वाले पार्ट को हम वहां पर ले जाएंगे जहां पर हमारा क्या हो रहा है, table की बॉडी जो है वो फिनिश हो रही है। इसको मैंने यहाँ से क्या कर लिया, कंट्रोल एक्स कर लिया। उसके बाद अगर आप देखें यहाँ से यहाँ पर फोर्थ वाला पार्ट, इसके बाद जहां से tr टैग हमारा क्लोज होता है इसके जस्ट बाद इसको मैंने पेस्ट कर दिया। अब क्या करने वाले हैं, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं और मैंने यहाँ से क्या किया, रिफ्रेश किया इसको। तो यहाँ से अगर आप देखें इसको मैंने और यहाँ से क्या कर लिया, इसके एक्सप्लेनेशन को यहाँ से देखते हैं तो यहाँ से table हेडर आपको दिख रहा है। उसके बाद इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से अगर आप देखें तो ये सारी चीजें हमारे किसके अंदर आ रही हैं, table बॉडी के अंदर। जो पास्ता है, चिकन है, सलाद है, ये सारा किसके अंदर आ रहा है, table बॉडी के अंदर आ रहा है। तो यहाँ से आपको इंस्पेक्ट करने पर पता चलता है कि कौन सा table में कौन सा कौन सा पार्ट है, यानी कि कौन सा हेडर है, कौन सा उसकी बॉडी है, कौन सा फुटर है। अब फुटर के लिए भी हम देखते हैं, फुटर के लिए हमें ऐड करना पड़ेगा तो इसको हम ऐड करते हैं। फुटर के लिए बॉडी के बाद हम यहाँ पर table फुटर को ऐड करने वाले हैं, तो जिसमें हम क्या ऐड करने वाले हैं, टोटल सम जो होगा उसको ऐड करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल सम 80 है, तो इसको हम ऐड करने वाले हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, tr टैग का यूज करना होगा। इससे पहले मैं क्या करूंगी, table फुटर का यूज करेंगे तो tfoot का यूज करने वाले हैं। इसके अंदर मुझे क्या करना है, एक रो क्रिएट करनी है। रो के अंदर हमारा डेटा किसके अंदर होगा, td table data के अंदर होगा। तो यहाँ से मैं मुझे क्या ऐड करना है, टोटल सम ऐड करना है, इसको मैंने ऐड कर लिया। नेक्स्ट हमें क्या ऐड करना है, td टोटल सम हमारा क्या है, एटी रुपए है, तो यहाँ से मैंने इसको ऐड कर दिया। और इसको हम क्या करते हैं, सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं अपने पेज को। तो यहाँ पर ऐड हो चुका है जो टोटल सम है। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर अगर आपको दिखाएं तो इस पर मैंने जैसे ही क्लिक किया उसके बाद यहाँ पर देखें table फुट, यहाँ पर जो हमने टैग यूज किया है फुटर के लिए, तो फुटर वाला पार्ट क्या हो रहा है, हाईलाइट हो रहा है ब्लू कलर से। यानी इस पर जैसे ही हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ से ये क्या है, table का फुटर वाला पार्ट है। तो यहाँ से जो भी आपके कोड को देखेगा उसको देखते ही समझ में आ जाएगा कि कौन सी चीजें क्या है इस table के अंदर। ये था आज का हमारा टॉपिक, जिसमें हमने तीन चीजें सीखी कि table फुटर क्या होता है, table हेडर क्या होता है और table बॉडी क्या होती है और इसका हमें यूज क्यों करना चाहिए। ये क्या करता है, सेक्शन में डिवाइड कर देता है कि कौन सा पार्ट क्या है हमारे table का। I hope दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।